जो जीव है वो तो सिर्फ भोग करने आते हैं, मनुष्य अपना कर्म भी करता है, नए कर्म भी बनाता है, नया भाग्य भी बनाता है और हर समय उसकी एक परीक्षा चलती रहती है। कभी एक पुत्र के रूप में, फिर भाई बहन के रूप में, दोस्त के रूप में, एक अच्छे विद्यार्थी के रूप में, एक अच्छे नागरिक के रूप में हर समय परीक्षा चल रही है। जो हर एक परीक्षा में सही उतरता है, जो एक अच्छा पुत्र है, पिता तो बाद में बनेगा ना, पहले अच्छा पुत्र है, अच्छा दोस्त है। अच्छा दोस्त फ्रेंड होने का मतलब हुआ कि धर्म के रास्ते पे चलता है, सही सही चीज़ों में साथ देता है अपने मित्र का, उसको कोई दिक्कत है तो उसकी हेल्प करता है। ये नहीं कि उसकी दोस्ती में गलत रास्ते पर जाता है, वो एक मिस अंडरस्टैंडिंग होगी। पर जो अपने रिश्तों में अपनी तरफ से सही रास्ते से पूरी हेल्प करता है, चाहे as a friend, as a दोस्त, या फिर बाद में एज ए पिता, एज ए मदर, उसको इस लोक में तो सफलता, सक्सेस, खुशी मिलती ही है, परलोक में भी उसको शांति और मोक्ष मिलता है। इसी विचार के साथ मैं हूं आपके साथ डॉक्टर दिलीप और हाजिर हूं लेकर मिथुन राशि के लिए। ये जो आने वाला मार्च का महीना है, बहुत ही खूबसूरत महीना है, होली का त्यौहार है इस महीने, वो आपके लिए क्या लेकर आया है, चाहे वो आपका करियर है या आपका घर का जीवन है, आपका शादी विवाह है, या आपका बिजनेस है, पार्टनरशिप है, आपकी हेल्थ है, धन है, पैसा है, लाभ है, मित्र हैं, या फिर आपकी संतान है, पढ़ाई लिखाई है, एजुकेशन है, स्पिरिचुअलिटी है, आध्यात्म है, इन सारी बातों पे बातें करेंगे। स्टॉक मार्केट है, सारी ही चीज़ों को देखेंगे, गहराई से जानेंगे, क्या रेमेडी हो सकती है उसके बारे में भी आ, बातें करेंगे, किन चीज़ों का ध्यान रखना है, कौन सी बातें कब हो सकती हैं, शादी विवाह के लिए, पार्टनरशिप के लिए, बिजनेस के लिए कौन से दिन अच्छे रहेंगे, गाड़ी वगैरह खरीदनी है, भूमि से संबंधित काम है तो उसके लिए कौन से दिन शुभ हैं इस महीने में, ये भी हम बात करेंगे। पर सबसे पहले देख लेते हैं कि भाई कौन सा ग्रह किस राशि में बैठा है, क्या है ग्रहों की स्थिति। तो पहला भाव खाली, दूसरा खाली, तीसरा खाली, चौथे भाव में केतु बैठे हैं कन्या राशि में। ये छठी राशि कन्या है, छठी राशि कन्या, इसके स्वामी बुध हैं, तो इसमें कौन बैठे हैं? केतु बैठे हैं। सात, ये पंचम भाव, छठा भाव, सातवां भाव खाली है। ये भाव सातवां ही है, राशि यहाँ पर नौवीं है। ये पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवें भाव में दसवीं राशि मकर में मंगल, नवम भाव में ग्यारहवीं राशि जो कि कुंभ है उसमें शुक्र और शनि बैठे हुए हैं, और दसम भाव में मीन राशि जिसको बारह नंबर से दिखाते हैं, वहां पर आप देख सकते हो सूर्य, बुध, राहु और एकादश में गुरु बैठे हैं। अब आ जाते हैं रिजल्ट के ऊपर कि भाई रिजल्ट क्या होगा। अगर रिजल्ट की बात करें तो सबसे पहले मंगल को देखते हैं। देखिए मंगल महीने की शुरुआत में तो यही है जहां मैंने दिखाए हैं, अष्टम भाव में है और उच्च के हैं। इनका यहाँ बहुत उच्च का होना कोई बहुत बढ़िया नहीं है, क्योंकि मंगल आपके कारक ग्रह नहीं है। कारक ग्रह होता है जो आपको अच्छा करना चाहता है आपका। मंगल आपके अकारक ग्रह, अकारक ग्रह स्ट्रांग हो जाए, ऐसे होगा शत्रु स्ट्रांग हो जाए तो ऑब्स्टिकल को बढ़ा सकता है। आयु को तो बढ़ाएगा, अपने कारक को तो, तो बढ़ाएगा यहाँ पे थोड़ा सा आपको, पर फिर भी ये ऑब्स्टिकल बढ़ा सकता है। मैरिज लाइफ में भी दिक्कत दे सकता है आपको। पर कब तक है? पंद्रह तारीख तक। सास ससुर के साथ कुछ दूरी बना सकता है, आपके स्पाउस की वाणी को थोड़ा करवा कर सकता है। पर पंद्रह के बाद ये कहाँ जा रहा है? भाग्य के भाव में जा रहा है ये मंगल आपका। तो यहाँ पर थोड़ा बेटर स्थिति है। भाग्य के भाव में अगर मंगल जाएंगे तो आपको लाभ करा सकते हैं, धन लाभ करा सकते हैं, बड़ों से लाभ करा सकते हैं, आपके सीनियर्स आदि से आपको कोई लाभ हो सकता है। लक्ष्मी योग हो गया, इलेवेंथ का स्वामी ग्यारहवें भाव का स्वामी नवम में, छठे का भी है पर ग्यारहवें का भी है, तो दोनों के ही फल देगा, तो आपको लाभ हो सकता है। हाँ, पिता के साथ, गुरुओं के साथ थोड़ा सा बना के रखना है। जब तक मंगल यहाँ है तो रिश्तों में थोड़ा सा ध्यान रखना है। बिजनेस में कुछ संघर्ष आ सकता है, मंगल संघर्ष लाते हैं, कुछ चुनौती आ सकती है। इसका मतलब ये नहीं कि उसका रिजल्ट ही नेगेटिव आएगा, चुनौती जरूर आएगी। उसमें अगर आप धैर्य बनाए रखेंगे, बुद्धिमानी से काम देंगे तो आपकी रिजल्ट अच्छा भी आ सकता है। मंगल के जो निर्णय आएंगे, मंगल का जो रिजल्ट आएगा वो आठ, नौ, सोलह, सत्रह, छब्बीस, सत्ताईस को ज्यादा आएगा नक्षत्रों की वजह से। ये तो रहे मंगल। मंगल यहाँ तक पंद्रह तारीख तक आपको वाणी का विशेष ध्यान रखना है। पंद्रह तारीख के बाद पिता गुरु के साथ साथ आपके छोटे भाई बहन या पड़ोसियों के साथ कुछ मतभेद होने के चांसेस बना रहा है। इसके बाद बुध की बात कर लें, जो कि भैया आपके राशि के स्वामी हैं। आपकी राशि मिथुन है और मिथुन के स्वामी बुध होते हैं। और बुध सात तारीख को दसम भाव में आके नीच के हो जा रहे हैं। नीच का, अगर राशि का स्वामी नीच का हो उसको अच्छा तो नहीं कह सकते, पर दसम में बुध का गोचर ठीक है। तो आप इसको कहोगे कि कार्य के क्षेत्र में थोड़ा प्रयास, एफर्ट, हार्डवर्क ज्यादा करना पड़ेगा। वाणी का विशेष ध्यान यहाँ पे रखना है। मिसअंडरस्टैंडिंग ऑफिस प्लेस पे आपकी हो सकती है, क्योंकि राहु बुध का योग बन रहा है। ऐसे में आपकी बात में मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है, या फिर आप भी कभी बोलते हैं ना, काम क्रोध लोभ मोह ईर्ष्या अहंकार में कभी कभी हम वाणी का थोड़ा डिप्लोमेसी में कुछ भूल जाएं, मर्यादा लांग जाएं, कुछ गलती हो जाए, इसकी संभावना है। एक डॉक्यूमेंट का भी विशेष ध्यान रखना है। कभी कभी गलत डॉक्यूमेंट साइन हो जाए, डॉक्यूमेंट गलत दे दिया जाए, इस चीज़ का विशेष ध्यान इस महीने में रखना है। खासकर जो तारीखें हैं वो हैं नौ, दस, सत्रह, अठारह, सत्ताईस, अट्ठाईस, इसके साथ साथ तीन, चार, बारह, तेरह, इक्कीस। वाणी का विशेष ध्यान रखना है। इसकी पॉजिटिविटी क्या है कि अगर आप बुद्धि से काम लेंगे, धैर्य से काम लेंगे, डॉक्यूमेंट्स वगैरह ये सब चेक करके करेंगे, तो फिर ये आपको लगन का स्वामी दसम में आ रहा है, तो आप अपनी जो प्रकृति है आपका, जो आज जैसे आप दिखते हैं, जैसा आपका करेक्टर है, आपका ज्ञान है, उसके आधार पर आपको कोई पद प्रतिष्ठा सम्मान मिल सकता है। आपका जो, आप जो दोगे उसका रिजल्ट आपको मिल सकता है। देने में गलती हो सकती है तो हमें ध्यान रखना है, पर अगर आप सही तरह से कर लोगे तो फिर रिजल्ट आपके फेवर में जा सकता है इन्हीं तारीखों में, क्योंकि पहले और चौथे का स्वामी कहाँ जा रहा है, दसवें में जा रहा है, प्रतिष्ठा दे सकता है। आपको जमीन आदि से लाभ हो सकता है, माता से लाभ हो सकता है, मित्रों से लाभ होने की संभावना भी बनेगी, या उनका एक रोल रह सकता है आपके करियर में। हालांकि खुद उनसे संबंधों में थोड़ा तकरार, थोड़ा सा आप कह सकते हो घर में उस तरह की माहौल का ना होना जैसा आप चाहते हैं। घर में पाइप वगैरह जो होते हैं ना, पाइप जिनसे पानी जाता है, या कोई भी ऐसी चीज़ जो पाइप नुमा होती है उसका टूटना, उसमें कोई खराबी आना, इस चीज़ के योग भी बने हुए हैं। अब ये पाइप टूटना, उसमें खराबी आना, माता मित्रों के साथ खुद संबंधों में कुछ मतभेद का होना मित्रों से, ये कब ज़्यादा दिख रहा है? चार, पाँच, तेरह, बाईस को इस तरह की सिचुएशन ज़्यादा दिख रही है केतु की वजह से, क्योंकि केतु चौथे भाव में है। केतु कोई बहुत बढ़िया ग्रह तो है नहीं, स्पिरिचुअलिटी आध्यात्म की तरफ ले जाते हैं। जब व्यक्ति को किसी से निराशा मिलती है या कोई बात उस तरह से नहीं होती जैसा हम चाहते हैं, तो अक्सर लोग ध्यान, स्पिरिचुअलिटी क्यों हुआ, कैसे हुआ, मेरे प्रयास करने के बाद भी हुआ, तो शायद कुछ और भी है यहाँ पर जो कंट्रोल कर रहा है जीवन को, इस तरह से उसका रुख स्पिरिचुअलिटी आध्यात्म की तरफ जाता है। इसीलिए केतु को अच्छा ग्रह भी मानते हैं कि भाई स्पिरिचुअलिटी आध्यात्म को वो दिखाते हैं। अगर आपकी कुंडली में बुध बहुत स्ट्रांग हुए तो फिर ऐसे रिजल्ट कम हो जाएंगे, अच्छे रिजल्ट थोड़े से बढ़ जाएंगे। उस केस में आपका घर, भूमि, वाहन आदि बनने का योग भी बनेगा। और घर के लिए जमीन से संबंधित कोई काम है तो उसके लिए एक, पाँच, छः, दस, उन्नीस, उनतीस और तीस तारीखें अच्छी हैं। अदरवाइज ये आपको घुमा भी सकता है, मतलब ट्रांसफर करा सकता है, घर में बदलाव आ सकता है, चेंज आ सकते हैं, इस चीज़ को दिखा रहा है केतु। गणेश जी की पूजा अवश्य करें, गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ करें, पक्षियों को दाना वगैरह जरूर डालें। भगवान विष्णु की पूजा भी आपके लिए बहुत अच्छी है इस महीने। अब राहु की बात हमने ये तो करी ली कि वाणी का ख्याल रखना है, पर राहु सूर्य भी साथ में है। हालांकि सूर्य दसम भाव में गवर्नमेंट जॉब देता है, करियर के लिए अच्छा होता है, पर यहाँ राहु हैं तो बॉस से बना के जरूर रखें और ईगो की प्रॉब्लम ऑफिस में बिल्कुल ना आने दें। चौदह तारीख के बाद फिर जब सूर्य यहाँ आएंगे गुरु के पास, तो ये फिर फेम का योग बन रहा है आपको। चौदह तारीख के बाद आपके किसी कार्य का सक्सेस होने के ज़्यादा चांस हैं, खासकर कि पंद्रह, चौबीस, पच्चीस और तेईस तारीख को कुछ आपका करे हुए का रिजल्ट पॉजिटिव आ सकता है। आपको नाम, नाम पुण्य, नाम मिल सकता है। पुण्य कुन पुण्य का मतलब होता है यश मिलना, जो आपने कहा किया उसको लोग सराहना करें, वो चीज़ है। अगर आप किसी आर्ट डिजाइनिंग क्रिएटिविटी में है, उसमें भी, गवर्नमेंट जॉब में भी अगर आप कोई राइटर हैं, लिखते हैं, ड्रॉ करते हैं कुछ, क्योंकि तीसरा भाव है। तीसरा भाव होता है आपके साहस का, रिस्क लेने का, साथ में ही कुछ क्रिएट करने का। आप क्रिएटर कुछ बना रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, चाहे वो यूट्यूब पर हो या फिर आप नॉर्मल लाइफ में डांसर हैं, वो भी क्रिएट करना पड़ते हैं ना कोई चीज़ें, कलाकार हैं, तब भी आपके लिए यहाँ पर सूर्य बहुत अच्छा रिजल्ट लेके आ रहे हैं इन तारीखों में। उनका मिलन भी गुरु से होगा तो गुरु भी उसको हेल्प करेंगे। गुरु किसी भी चीज़ को बढ़ा देते हैं, तो गुरु अठारह, उन्नीस, अट्ठाईस, उनतीस तारीखें भी इस वजह से आपके लिए शुभ हैं। प्रेम की बात करें, है ना, प्रेम की बात करें तो प्रेम में दो दो चीजें होती हैं। एक किसी भाव का कारक होता है, तो प्रेम के कारक शुक्र हैं, जिनका संबंध आपका शनि से बन रहा है, फिर मंगल भी आ रहे हैं उसमें, तो आपको धैर्य तो रखना पड़ेगा, जल्दबाजी से थोड़ा बचना है। और हो सकता है जितना आप एक्सेप्ट कर रहे हैं उतना सुख आपको अपने प्रियतम, प्रेमिका, पति पत्नी से ना मिले, क्योंकि कारक एफ्लिक्टेड हो रहा है। पर गुरु की दृष्टि यहाँ पर योग जरूर बना रही है कि आपकी लाइफ में कोई आ भी सकता है, शादी विवाह के योग भी हैं और संतान के योग भी हैं। तो शादी के लिए जो शुभ तिथियां हैं वो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, दस, ग्यारह और बारह हैं। नामकरण, संतान होती है तो हम उसका नाम भी रखते हैं, या आपका जो प्रोजेक्ट जो आप क्रिएट करने वाले हैं कोई भी चीज़, उसका आपको नाम देना है उसको, तो उसके लिए एक, तीन, छः, सात, आठ, ग्यारह, पंद्रह, सत्रह, बीस, चौबीस, पच्चीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस तारीखें काफ़ी शुभ हैं, काफ़ी बढ़िया हैं। उसके सक्सेस होने की थोड़े से चांस ज़्यादा बढ़ जाएंगे। जो भी हम यहाँ डेट्स देते हैं वो नक्षत्र, दिन वगैरह इन सब के आधार पर दी जाती है कि उस दिन कौन सा नक्षत्र है, कौन सा दिन है, कौन सी तिथि है, इस तरह से। अब इसके बाद गुरु और क्या करेंगे, गुरु आपके प्रेम के लिए, शिक्षा के लिए पॉजिटिव है, शादी विवाह के लिए पॉजिटिव है। एक, दो, तीन, चार, पाँच आपके कम्युनिकेशन, यात्रा, ट्रैवल की अगर आप वीजा, डॉक्यूमेंट्स वगैरह के चांसेस यहाँ पे बना रहे हैं, और विदेश आदि जाने का आपकी कोई प्लानिंग चल रही है तो उसके लिए भी सात तारीख के बाद काफ़ी स्ट्रांग योग है, क्योंकि बारहवें भाव का स्वामी नवम में आ रहा है, तृतीय भाव पर आपके गुरु की दृष्टि आ रही है, विदेश बाहर जाने के योग बनाता है। ओवरऑल देखा जाए तो वाणी का ख्याल रखना है, ईगो का थोड़ा ध्यान रखना है चौदह तारीख तक। इसके साथ साथ शुक्र शनि शादी विवाह के मामले में प्रेम, पति पत्नी के बीच भी हल्का सा मतभेद हो सकता है, क्योंकि शुक्र क्या है, ये आपके भोग के कारक हैं, पत्नी के कारक भी हैं और पति के भी कारक हैं कहीं ना कहीं। गुरु भी पति के कारक हैं, क्योंकि शुक्र जो है वो प्रेम है, और शनि के साथ आने तो शनि आपके एकदम संन्यास के कारक हैं, तो इन दोनों का साथ में आना थोड़ा सा ये रहता है कि हमको भी थोड़ा संन्यास आ, कह सकते हो कि थोड़ा सा वो उतना आपको रेस्पॉन्स नहीं मिलेगा, उतना समय नहीं मिलेगा, आप बिजी रह सकते हैं उस तरह से। वैसे शुक्र शनि का योग अच्छा है। बिजनेस के नज़रिए से देखा जाए, व्यापार के नज़रिए से देखा जाए तो गुरु का एकादश में होना, बुध का दसम भाव में होना, भले ही वो नीच के हों, और शुक्र का नवम भाव में होना बिजनेस व्यापारियों के लिए बढ़िया महीना है, अच्छा महीना है।
इसमें भी आ, जो कुछ डेट्स हैं जो काफ़ी अच्छी रह सकती हैं वो एक दस अठारह उन्नीस अट्ठाईस और उनतीस। और इसके साथ साथ शुक्र का जब प्रभाव बढ़ेगा ये आपका है पाँच छः तेरह चौदह और तेईस, ये तारीखें काफ़ी अच्छी रहेंगी बिजनेस और व्यापार के लिए। धन की अगर बात करें तो धन धन से आठवें भाव में मंगल हैं, शुक्र हैं, शनि हैं, तो हम ये कह सकते हैं कि भाई उतार चढ़ाव रहेगा, उतार चढ़ाव रहेगा, पर आपको धन की प्राप्ति के जो योग बनते हैं वो बन रहे हैं आपके छः सात तारीख को, इसके साथ साथ तीन चार और आपका सडन लाभ या अनएक्सपेक्टेड गेन जो है वो सत्रह अठारह और अट्ठाईस तारीख को आपका हो सकता है। इस तरह के हमारे योग बने हुए। स्वास्थ्य के हिसाब से महीना बहुत ज़्यादा बेस्ट नहीं कहेंगे क्योंकि राशि का स्वामी जो बुध है वही नीच का है, राहु के साथ में है। ऐसे में अगर आपको नर्व से रिलेटेड प्रॉब्लम है, वाणी से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, लंग्स और त्वचा से रिलेटेड कोई दिक्कत है तो थोड़ा सा ध्यान रखना है। राहु यहाँ बैठकर आपके अंदर इच्छा तो बहुत स्ट्रांग रखेंगे, आपके कुछ कर रहा है, कुछ करना है, कुछ बड़ा करना है, आप प्रयास भी बहुत करोगे, तो उस तरह से महीना पॉजिटिव है क्योंकि प्रयास करने में गलतियां भी होती हैं तो हम उनसे सीखते हैं और वो हमारे काम आता है। हर बार रिजल्ट आए ये जरूरी नहीं है। अगर आप प्रयास कर रहे हैं और रिजल्ट नहीं भी आ रहे हैं, वो रिजल्ट भले ही ना आ रहे हो, आप बहुत कुछ सीख रहे हो जो आपको रिजल्ट देगा ही देगा, क्योंकि आप हर दिन चेंज हो रहे हो, इवॉल्व हो रहे हो। पर अगर आप प्रयास ही नहीं कर रहे हो तो ना चेंज हो रहा है ना इवॉल्व हो रहा है समय के साथ साथ, फिर वो वो दिक्कत की बात है। अब बढ़ जाते हैं, शादी विवाह के मामले में हो गया, संतान के मामले में कहा जाए तो भी महीना बढ़िया है, संतान प्राप्ति के योग यहाँ पे हैं। जैसे मैंने बताया प्रेम के लिए भी ठीक है, गुरु की दृष्टि पड़ रही है। थोड़ा सा घर में माहौल शांत रखने की आवश्यकता है, माता के साथ रिश्तों में ध्यान रखना है, माता के साथ मतभेद रह सकता है, मन भी थोड़ा सा उदास केतु की वजह से रह सकता है, स्पिरिचुअलिटी आध्यात्म की तरफ ध्यान हो सकता है। बाकी सारी चीज़ें हमने देख ली हैं। अब बढ़ जाते हैं त्योहारों की तरफ। त्योहारों से पहले आ, शादी विवाह, घर, भूमि के अलावा वाहन से संबंधित अगर कोई काम है तो एक तीन आठ सत आठ के बाद सत्रह नहीं पंद्रह सत्रह बीस पच्चीस सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तारीख है सुबह। ओवरऑल अगर देखा जाए तो इस महीने आप आठ दस बारह सोलह चौबीस उनतीस इकतीस तारीखें काफ़ी शुभ हैं। अब बढ़ जाते हैं त्योहारों की तरफ। त्यौहार तो हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि किसी त्यौहार त्यौहार एक्चुअली सिर्फ हमारे नहीं, हमारे पूरे कल्चर को दिखाते हैं, हमारी पूरी हिस्ट्री को दिखाते हैं। तो नौ तारीख को है महाशिवरात्रि। ओम नमः शिवाय, चिदानंद रूपा शिवोहम शिवोहम, मनोबुद्धि अहंकार चित्तानि नाहम, न मन हूँ न बुद्धि हूँ न अहंकार हूँ न चित्त ही मैं हूँ। मन मन के थ्रू हम इंफॉर्मेशन लेते हैं, इंद्रियों के इंद्रियों के, इंद्रियों से, है ना। और मन किसके अधीन होता है? बुद्धि। बुद्धि हमारी आदतों के अधीन होती है। जिसकी आदतें अच्छी होती हैं उसका रिजल्ट अपने आप ही अच्छा हो जाता है। हालांकि आदतें बनने में दो तीन महीने का समय लगता है। शुरू में तो हर चीज़ की अपोज करता है आपका माइंड भी, बुद्धि भी और शरीर भी। चौबीस तारीख की होलिका दहन है, तो आपको महाशिवरात्रि की शुभकामना के साथ साथ होली की बहुत बड़ी शुभ, बहुत सारी, बहुत बड़ी शुभकामनाएं हो। पच्चीस तारीख की होली है तो पूर्णिमा भी है। ये होली का त्यौहार आपके जीवन में खुशियों के रंग लेके आए। और पंद्रह तारीख का आपका, माफ़ कीजिएगा, पंद्रह का नहीं, चौदह तारीख की आपकी मीना संक्रांति है। आठ तारीख का और बाईस तारीख का प्रदोष व्रत है। इसमें से आठ की महाशिवरात्रि भी है। दस का आपका फाल्गुन अमावस्या है। छह तारीख की विजया एकादशी है, ओम नमो नारायणाय। और बीस तारीख की अमाला की एकादशी है, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। अट्ठाईस अट्ठाईस तारीख की संकष्टी है। तो इस तरह से हमारे त्यौहार हैं। संकष्टी है, पूर्णिमा है, अमावस्या है, ये सब बहुत महत्वपूर्ण है। जैसे धन के लिए लोग पूर्णिमा का व्रत करते हैं, पितृदोष है और किसी तरह का दुर्योग है तो अक्सर अमावस्या का फास्ट, अमावस्या को मौन व्रत करना बहुत अच्छा माना गया है। इस दिन दान पुण्य, घर की सफाई करना पितरों के लिए या वैसे ही लोगों की हेल्प करना जो प्रॉब्लम में है, जो दिक्कत में है, बहुत अच्छा माना जाता है, खास करके निस्वार्थ भाव से, प्रेम भाव से किया जाए तो। इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूं। आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें, ज़िंदगी में इसी तरह कुछ सीखते रहें, आगे बढ़ते रहें। अगले वीडियो तक आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।